दोस्तों, दो दिन मेरी हालत ख़राब क्या रही, मेरे बेचारे पौधों की भी हालत ख़राब हो गई। तो देखो भाई कैसे कैसे मैंने इनकी इस कंडीशन को ठीक किया है। और जल्दी से ये भी बता देना कि आपके कहीं जाने के बाद या फिर आपके ना होने पर भी क्या आपके पौधों का भी ऐसा हाल होता है कि ये अजूबा मेरे साथ ही हुआ है। तो देखो पूरा वीडियो। जय श्री राधे दोस्तों, मेरी थोड़ी सी तबीयत क्या ख़राब हुई, मेरे पौधे भी बेचारे बीमार हो गए। मतलब मेरे जाने के बाद यहाँ पर केयर करने वाला कोई नहीं रहा। और देखो भाई गार्डन का हाल कैसा हो गया, सबके सब पौधे बेहोश हुए पड़े थे। तो सबसे पहले मैंने आके इन सभी को पानी पिलाया, नहलाया और अब जाके इनको थोड़ी थोड़ी होश आना शुरू हो चुकी है। तो अब मुझे भी पता चल गया है कि मेरे बिना यहाँ पे बहुत ही घाटे का सौदा होने वाला है मेरे पौधों के साथ। पर चलो अब मैं आ चुकी हूँ वापस और कंडीशन भी मेरी ठीक हो चुकी है। और थैंक यू सो मच, आप सभी ने मेरी बहुत केयर की, आप सबने मुझे प्यारे प्यारे से कमेंट किए, आप सबने दुआएं दी, तो मैं बहुत जल्दी ठीक हो गई। Thank you so much everyone. तो इसी खुशी में देख लीजिए हमारे गार्डन में आज मुझे खुश करने के लिए हमारी गुलाब की कटिंग का निकला है कुछ इस तरीके का रिजल्ट। बहुत ही प्यारा सा फ्लावर ये खिला हुआ है। मुझे इंतज़ार भी था कि कब जाके ये फूल खिलेगा और मुझे इसका रिजल्ट मिलेगा। तो आज जैसे मैं वापस आ गई तो ये भी खिल गया और इसे देख के मेरा दिल भी खिल गया। और बाकी ये कोलियस का झुंड तो आपने पहले भी देखा ही होगा, पर मेरे जाते ही इसे क्या हो गया ये तो मुझे समझ नहीं आया, बट इसकी थोड़ी सी शक्ल आगे की देखने पर पता चलता है कि इसमें कुछ इस तरीके से ये दरार टाइप सी पड़ गई है और ये बीमार हो चुका है। तो इसे हम यहाँ से कट कर देंगे। और आपको एक धोखा दिखाऊं, धोखा, ये देखो, ये है हमारा वाइट रोज़, बट ये खिलने से पहले ना कुछ इस तरीके का पिंकिश लगता है। आपको भी लग रहा है ना कि मुझे ही लग रहा है? ये लगता तो पिंकिश है, बट जैसे ओपन हो जाता है तो ये ऐसा हो जाता है। यार ये क्या है, ये धोखा है ना सरासर। पर दोस्तों ये धोखा एकदम प्यारा है बिकॉज वाइट वाला भी मुझे बहुत क्यूट लगता है। और आप इसे कहीं भूल तो नहीं गए, ये ग्रीन वाला पॉट जिसमें लगा था हमारा रेड रोज, इस रेड रोज को हमने ट्रांसप्लांट किया था सिंगल पसली के साथ, और अब ये सिंगल पसली कुछ इस तरीके से ढेर सारी बूशी बन चुकी है बिकॉज हमने इनके फ्लावर्स की डेड हेडिंग कर दी थी आफ्टर ब्लूमिंग। तो उसी वजह से देखिए नई नई शूटिंग्स भी निकल आई हैं, पौधा एकदम घना बन चुका है और नया फ्लावरिंग पॉइंट भी यहाँ पे आ चुका है। और भाई हमारे ये बालसम बहुत घने हो रहे हैं और क्यूट भी लग रहे हैं। और इसी के साथ इनके साए में पल रही है ये हबिस्कस की कटिंग, थोड़ी और बड़ी हो जाए फिर मैं इसे ट्रांसप्लांट कर दूंगी दूसरे पॉट में।
और दोस्तों ये देखिए, आप सभी कहते हैं ना कि हमारे गुलाब की पत्तियाँ जो है वो गिर रही हैं, वो झड़ रही हैं, तो हम क्या करें? तो वही सच्ची कह रही हूँ कि कुछ भी मत करो, उनको झड़ने दो और उनकी हेल्प करो उनको झड़ाने में, मतलब आप भी उनको निकालना शुरू कर दो। क्यों? क्योंकि उनके झड़ने के बाद नई नई पत्तियाँ आएंगी कुछ इस तरीके की, और नए नए फ्लावरिंग पॉइंट्स भी आएंगे, वो भी एक दो नहीं ढेर सारे। और इसी के साथ साथ आपके पौधे की और भी अच्छे से ग्रोथ होगी। देखिए आप सबके सामने ही मैंने किया था ना ये कार्य, और एकदम नीचे से पौधे ने शूटिंग्स निकालना शुरू की है। ये देखिए, ये एकदम फ्रेश वाली शूटिंग है, ये वाली भी और ये और ये, ये सारी फ्रेश शूटिंग्स हैं। इसीलिए एक बार ये कष्ट ज़रूर करें, अपने पौधे को थोड़ी सी आप भी हेल्प कर दें। कटिंग नहीं करनी आपने, अपने जस्ट अपने हाथों से ही पत्तियां निकालना शुरू कर देनी है अगर आपके पौधे की पत्तियां झड़ रही हैं तो। भी इसका रिजल्ट देख के शॉक्ड हो गई और मुझे भी बहुत आनंद आया। मेरे भी इस पौधे की ज़रा भी फ्लावरिंग भी नहीं हो रही थी और ना ही नई नई पत्तियां आ रही थी और पत्तियां झड़े जा रही थी, तो मैंने फिर वही कार्य किया। और आज मुझसे ना ज़्यादा बात नहीं हो रही है because अभी जस्ट अभी आई हूँ ना, इसलिए <laughs> सोचा मैंने कि चलो अपने डेढ़ सब्सक्राइबर के साथ अपडेट शेयर कर देती हूँ अपने गार्डन की। और देखो भाई, बहुत बुरे तरीके से मेरे पौधे आज बेचारे मुरझाए हुए थे, इनको देख के तो मेरा आधा खून सड़ गया। <laughs> और ये देखिए दोस्तों, ये हमारा रहा वो गजेनिया जिसे हमने ट्रांसप्लांट किया था इस बड़े वाले पॉट में। डियर सब्सक्राइबर्स देख लीजिए, इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से अभी हो रही है। कुछ डियर सब्सक्राइबर्स कह रहे थे इतनी छोटी शूटिंग, शूटिंग नहीं सॉरी, इतनी छोटी सीडलिंग आपने ट्रांसप्लांट कर दी इतने बड़े पॉट में, ये नहीं चल पाएगी, ये ख़राब हो जाएगी। हो भी सकती है because pot काफ़ी बड़ा है, बट कुछ केयर वाले स्टेप्स अगर आप फॉलो करेंगे ना तो नहीं होगी। जैसे कि अभी देखिए, ये वाली पत्ती येलोइश कलर प्लस ब्लैकिश हो रही है, अगर हमने इसको हटाया नहीं तो ये हमारे पूरे पौधे को ख़राब कर सकती है। इसीलिए बिल्कुल आराम से इसे कट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। बाकी को नहीं छेड़ेंगे हम, ना तो इसकी जड़ों को डिस्टर्ब करेंगे और इसके अराउंड जो भी ग्रास वगैरह ग्रो हो रहा है उसे हटाते रहेंगे। और इसी के साथ इस बात का ध्यान रखें कि जो पत्तियां हैं वो मिट्टी से टच ना हो पाएँ, बाकी फिर ये पौधा अच्छे से ग्रो होता रहेगा। और ये देखिए मेरे क्यूट वाले बालसम। और यहाँ पर भी देख लीजिए, दो और सीडलिंग्स इस वाले पॉट में ट्रांसप्लांट की थी, इनका भी रिजल्ट बढ़िया ही चल रहा है, इनकी ग्रोथ भी अच्छे से अब हो रही है। और आपके साथ बातें करते करते साथ में घास भी निकाल लेती हूँ। और भाई देख लीजिए, अब तो हमारे गार्डन में गुड़हल गुड़हल भी होने वाला है, मतलब गुड़हल के फ्लावर्स भी खिलने वाले हैं। अब ये गुड़हल काफ़ी ज़्यादा बुशी हो चुका है because winters में हमने इसकी कटिंग की थी। और ये देखिए, आज ही बेचारा ये रेड रोज़ खिला था और आज ही मुरझा गया because इसे पानी नहीं मिला यार। ये सारे सूखे पड़े हुए थे बेचारे, बहुत बुरे तरीके से बेहोश हुए पड़े थे।
और कोसमोस तो ना अलग ही टाइप का मुरझाता है मतलब इसे जब पानी ना मिले तो ये तो एकदम प्राण ही त्याग देता है अपने। ऐसे बेहोश हुआ पड़ा होता है ना कि मुझे तो लगता है कि अब तो इसमें प्राण वापस आएँगे नहीं, बट जैसे पानी मिल जाता है तो देखो एकदम इसके बाल खड़े से हो गए, जैसे करंट लग गया हो इस पर बड़ा फनी सा पौधा है ये भी। और यहाँ पे अब कैप्स तैयार हो चुकी हैं मतलब सीड्स तैयार हो रहे हैं और बीच बीच में फ्लावर्स खिल रहे हैं। देखो, ये हमारा होली होक है। और बाकी कैलोसिया ने तो सेलोसिया, सॉरी कैलोसिया मैंने नया नाम निकाल दिया। ये भी काफ़ी अच्छे से तरक्की कर रहा है आजकल। और सेलोसिया की भी अलग अलग वैरायटीज़ होती हैं, कुछ इस तरीके का ये हो, होता है डंठल टाइप का, और एक तो मैंने आपको दिखा दिया ना बारीक टाइप का। और भाई ये देखो, मेरे जाने के बाद मेरा ये पौधा भी जाने वाला था, बट बच गया ये, मैं आ गई वापस इसीलिए। पत्तियाँ देखो वाइट सी होने लग पड़ी थी और पौधा भी पूरे तरीके से आज मुरझा चुका था। तो सैड। और ये देखो नई बीमारी, मैंने मैं सोच ही रही थी कि मैंने अपना कोई पौधा देखा था उसमें कुछ हो रहा था, तो ये है वो। देखो ये मेरा बालसम है और इसकी पत्ती ख़राब हो गई है। ख़राब नहीं हुई है, ख़राब कर दी है। किसने की है? कीड़े ने की है। कीड़े तेरी ऐसी की तैसी। तो कीड़ा तो भाई कहीं भी जा सकता है, वो आ जा सकता है, पर ये पत्ती तो यहीं रहेगी ना, इसीलिए इस पत्ती को निकाल दें because ये सारी पत्तियों को ख़राब कर देगी। और ये बटन रोज़ गाइस जितना छोटा है ना उतनी ज़्यादा देर तक ये खिला रहता है। मुझे तो ये अच्छा लगा, मैं इसे स्प्रेड करूँगी अपने गार्डन में। और हमारा आज क्यूटू सा रोजू भी खिल चुका है, बिल्कुल पिद्दू सा है ये। और डेयर येलो रेन लिली की अपडेट पूछ रहे थे ना, जिसको मैंने ट्रांसप्लांट किया था, आपको याद होगा शॉर्ट वीडियो अगर देखी होगी तो। तो ये देख लीजिए, इतनी बड़ी हो चुकी है मेरी येलो रेन लिली। और दो यहाँ पे लगाई हुई हैं, ये ओवर वाटरिंग की वजह से येलो हो गई है। येलो रेन लिली है और ओवर वाटरिंग की वजह से येलो भी हो गई है। बाकी आज मैं इनकी केयर तो इतनी ज़्यादा नहीं कर पाऊँगी, बस आप सबको दिखाना ही था मैंने। बाकी कल करूँगी because अभी थोड़ी अपनी भी कंडीशन देखनी है, बट सोचा कि चलो अपडेट दे देती हूँ। तो अपडेट देख ली ना आपने, ऐसा हाल हो जाता है अपने बिना। और दोस्तों जो साइप्रस वाइन हमने रास्ते से उठाई थी, मतलब रास्ते से निकाल के लाई थी, वो बढ़िया तरीके से चल रही है। और इससे क्या हुआ, एकदम से ये ख़राब क्यों होने लग पड़ा है? चलो इसकी चेकिंग करेंगे हम कल तक, ठीक है? तो अब जल्दी से बता देना कि मेरे बिना मेरे गार्डन का हाल आपको कैसा लगा, और क्या आपके बिना भी आपके गार्डन का हाल ऐसा ही होता है या फिर होता है कोई केयर टेकर आपके जाने के बाद। तो इसी के साथ फिर मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे, जय श्री राम।